हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। मेरे चैनल RUHI EDUCATOR पे आप लोगों का बहुत बहुत welcome है फ्रेंड्स। और जैसा कि आपको पता है कि मैं इस पे TGT PGT के BIOLOGY के लेक्चर्स लेकर के आ रही हूँ। तो, अ, ये फ्रेंड्स जो आपका जो मैंने, अ, लास्ट जो लेक्चर लिया हुआ था, इसमें मैंने TAXONOMY OF FLOWERING PLANTS या TAXONOMY OF ANGIOSPERMIC PLANTS वो मैंने ले लिया था, जिसमें आगे के ये, अ, और क्वेश्चन हैं। और then इसके बाद मैं एनाटॉमी स्टार्ट करवाऊंगी फ्रेंड। तो चलिए, और ये जो लेक्चर है फ्रेंड, चूँकि अब DSSSB की, अ, का जो नोटिफिकेशन है वो आउट हो गया है, तो इसलिए फ्रेंड्स, और ये जो BIOLOGY का लेक्चर है ये सारे exams को कवर कर रहा है, तो आप DSSSB के लिए भी इसको ज़रूर देखिएगा और यूपी के PGT TGT के लिए भी इसको ज़रूर देखिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए, अब यहाँ पे हमारे पास जो, अ, आगे का क्वेश्चन है जो हमने, अ, लास्ट टाइम पे किया हुआ था वो 26 तक किया हुआ था, जिसमें कि ये ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन आज आ गया है। ये है विच वन, अ, इज़ ऑड। तो यहाँ पे जो विच वन इज़ ऑड है इसमें ऑप्शन है एलियम सीपा, बी है Helianthus annuus and C, uh, Brassica juncea and D है एरेकिस हाइपोगिया। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको जो ऑप्शन है इसमें जो ऑड है वो करना है। आपको पता है कि ये TAXONOMY OF FLOWERING PLANT है, तो इसमें मैंने फैमिलीज़ के बारे में बहुत सारे डिस्क्रिप्शंस थे वो सब, सब डिटेल में बताए थे। तो यहाँ पे आपको ऑड वन आउट में करना है। तो जो 27 उसका पहले मैं आंसर बता देती हूँ। 27 का जो आंसर है वो आपका ए करेक्ट हो जाएगा, एलियम सीपा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे पास ए एलियम सीपा यानी जो अनियन होता है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, अ, जो ऑड है। बाकी आपका Helianthus annuus, Brassica juncea and जो एरेकिस हाइपोगिया है वो एक कैटेगरी में आ जाएंगे। मतलब आपको सिमिलरिटी चूज़ करनी है कि किस ये जो तीनों हैं वो सिमिलर हैं किसी, अ, क्वालिटी, किसी कैरेक्टरिस्टिक्स में, बट क्या जो है कोई एक ऑप्शन ऐसा है जिसकी कैरेक्टरिस्टिक्स अलग है, तो आपको एलियम सीपा जो है वो आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे जो हमारे पास है फ्रेंड्स वो क्या है, रेफेनस। रेफेनस बिलोंग्स टू, तो अब रेफेनस आपका पूछा हुआ है कि ये किस फैमिली से बिलोंग करता है। यहाँ पे आप जो है रेफेनस सटाइवस मैंने बताया था मूली को कहते हैं। और ऑप्शन ए है एस्टरेसी, बी ब्रेसिकेसी, सी सोलेनेसी और डी है लिलिएसी। तो जो यहाँ पे 28 का जो ऑप्शन है फ्रेंड वो बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। 28 का बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि ये ब्रेसिकेसी यानी ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस, it means कि जो मस्टर्ड होता है, मस्टर्ड फैमिली, ब्रेसिकेसी फैमिली को मस्टर्ड फैमिली भी कहते हैं, ये उस फैमिली से बिलोंग करता है। ठीक है, तो ये जो है मस्टर्ड फैमिली, अ, का मेंबर है। और ये रेफेनस सटाइवस की अगर हम बात करें तो ये है मूली। तो चलिए फ्रेंड्स अब यहाँ पे हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं आपका जो ट्वेंटी नाइन्थ वाला है। ट्वेंटी नाइन्थ वाला क्या है, इसमें है कि bicarpellary syncarpous unilocular ovary with basal placentation occurs in. अब यहाँ पे देखिए आपको बताना है कि ये जो कैरेक्टर्स हैं बाइकार्पलेरी ओवरी है और सिनकार्पस है, यूनिलॉक्यूलर ओवरी है और प्लेसेंटेशन कौन सा है, बेसल प्लेसेंटेशन है। ऑप्शन हमारे पास है Liliaceae, B Solanaceae, C Asteraceae, D Fabaceae. तो यहाँ पे सबसे पहले मैं ऑप्शन आपको जो करेक्ट है वो बताऊंगी। Then यहाँ पे जो हमारे पास करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा 29 का सी, ठीक है, ये यहाँ पे 29 का सी एस्ट्रेसी फैमिली हो जाएगा, वो करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स इसके जो पहले जो लेक्चर बनाया है वो ज़रूर देखिएगा और उसके बाद फिर आपको आज का लेक्चर और ज़्यादा समझ में आएगा क्योंकि उसमें काफ़ी कुछ डिस्क्रिप्शन हो चुका है। तो चलिए यहाँ पे जो हमारे पास जो एस्टेरेसी है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और then उसके बाद आपका जो यहाँ पे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आ गया है धतूरा बिलोंग्स टू, कि धतूरा किस फैमिली से बिलोंग करता है। ऑप्शन है हमारे पास Compositae, B Labiatae, C Malvaceae and D है सोलेनेसी। तो देखिए मैंने जो है फ्रेंड्स जो यहाँ पे सबसे पहले ऑप्शन है वो देख लीजिए, जो धतूरा है वो बिलोंग करता है हमारे पास, जो थर्टी का ऑप्शन हो जाएगा वो बिल्कुल डी करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे डी सोलेनेसी से बिलोंग करता है। और धतूरे के बारे में मैंने बताया था कि ये मेडिसिनल प्लांट की कैटेगरी में आता है और इससे जो ड्रग होती है वो एक ड्रग निकाली जाती है, जिस ड्रग का नेम भी था कि वो ड्रग है स्ट्रेमोनियम, ठीक है, स्ट्रेमोनियम। फिर से मैं एक बार बता दे रही हूँ। और यहाँ पे देखिए स्ट्रेमोनियम, स्ट्रेमोनियम यहाँ धतूरे से, धतूरे स्ट्रेमोनियम से स्ट्रेमोनियम ड्रग ऑब्टेन की जाती है। और किस पार्ट से ऑब्टेन की जाती है, ये उसकी ड्राइड लीव्स यानी सूखी पत्तियों से, और जो उसके फूलों के जो टॉप्स होते हैं यानी कि ऊपर का जो भाग होता है वहाँ से निकाला जाता है। और ये जो है एस्थमा के इलाज के लिए काम में आती हैं। और जो एट्रोपा बेलोडेन बेलाडोना है उससे एट्रोपिन भी मिलती है। तो यहाँ पे एट्रोपिन भी है, ये भी दवा होती है, दवा की तरह काम की जा करता है ये। और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए ये जो एट्रोपिन है वो कहाँ से निकाली जाती है, तो एट्रोपिन जो है वो इसकी रूट से मिलती है और ये एक टाइप का एल्कलॉइड होता है, तो ये रूट से मिलने वाला एल्कलॉइड है। और इस फैमिली का मैंने और भी मेंबर बताया हुआ था जो मेडिसिनल था, ये बताया था मैंने अश्वगंधा। अश्वगंधा जो है वो विथियाना सोमनीफेरा है। और ये जो अश्वगंधा जो उससे जो ड्रग निकाली जाती है, जो दवा बनती है फ्रेंड्स, वो रूमेटिज्म जो होता है, रूमेटॉइड अर्थराइटिस, उस उसको ट्रीट करने के लिए काम में आती है और ये भी रूट से निकाली जाती हैं। तो और इसके अलावा जो आपके इस फैमिली के जो फूड प्लांट थे वो भी बताया था कि कैप्सिकम होता है जिस जिसको कि हम लोग चिलीज़ कहते हैं, ठीक है। और टोमेटो मैंने कहा था कि ये जो फैमिली है ये टमाटर और बैंगन वाली, टोमेटो, ब्रिंजल, पोटैटो वाली फैमिली है। तो ये सब चीज़ें आप लोगों को फ्रेंड्स पता होंगी। और एक और इम्पॉर्टेंट बताया था मैंने कि निकोशियाना टैबिकम यानी जो टोबैको है उससे जो एल्कोलॉइड निकोटीन निकाला जाता है।
तो चलिए इतनी चीज़ें आपकी यहाँ पे क्लियर हो गई इस क्वेश्चन से। और यहाँ पे हमारे पास जो थर्टी वन क्वेश्चन है वो देख लेते हैं। जो थर्टी वन क्वेश्चन है यहाँ पे गाइनोस्टेजियम, गाइनोस्टेजियम क्या होता है? देखिए fusion of anthers with stigma, जब स्टिग्मा के साथ एंथर का फ्यूज़न हो जाता है तो उसको क्या कहते हैं? आपको पता है फ्रेंड, जो एंथर होता है, एंथर में हम हमारे जो है जब इसका फ्यूज़न हो जाता है स्टिग्मा के साथ ये फ्यूज़ कर जाता है, ठीक है, तो इसको गाइनोस्टेजियम कहते हैं। और जो and pollinia are present in family, और एक पोलिनिया स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, जो पॉलन से रिलेटेड है, ये किस फैमिली में प्रेजेंट होता है? तो यहाँ पे हम लोग ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन ए है एपोसाइनेसी, बी बी है Asclepiadaceae and C Convolvulaceae and D Solanaceae और कुकरबिटेसी। देखिए ये फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन टीजीटी पीजीटी का अच्छा क्वेश्चन है और ये प्रीवियस ईयर में जो है पूछा जा चुका है पीजीटी के एग्जाम में। तो यहाँ पर जो थर्टी वन है इसका जो हमारे पास करेक्ट जो आंसर है फ्रेंड वो थर्टी वन का बी करेक्ट हो जाएगा। और ये जो बी है हमारे पास ये क्या है, एस्क्लेपिएडेसी। इस फैमिली में आपको गाइनोस्टेजियम और पोलिनिया दोनों ही स्ट्रक्चर देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट हमारे पास है सनफ्लावर। देखिए हर फैमिली का आपको एक स्पेशल करेक्टर मिल जाएगा फ्रेंड, तो उससे आपको लर्न करने में बहुत ईजी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए, यहाँ पे sunflower belongs to the family, sunflower किस फैमिली को बिलोंग करता है? तो option A Liliaceae, B Asteraceae, C Cruciferae and D है फेबेसी। तो यहाँ पे फ्रेंड जो हमारे पास सनफ्लावर की फैमिली है वो आपको पता ही है सबको, लेकिन यहाँ पे आंसर है हमारे पास जो थर्टी टू है उसका बी, यानी कि ये एस्टरेसी फैमिली का मेंबर है, तो यहाँ पे एस्टरेसी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो एस्टरेसी फैमिली का मेंबर है फ्रेंड सनफ्लावर, और इसमें टू टाइप के फ्लोरेट पाए जाते हैं, एक तो <clears throat> सॉरी एक तो डिस्क फ्लोरेट होता है और एक होता है रे फ्लोरेट। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट हम लोग आते हैं थर्टी थ्री। थर्टी थ्री है यहाँ पे हमारे पास monoadelphous conditions of stamen is found in. तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ये क्वेश्चन है, option A Malvaceae, B Cyperaceae, C Cruciferae and D Solanaceae. तो यहाँ पे फ्रेंड जो मैंने लास्ट लेक्चर में बताया हुआ है कि ये जो है मोनोएडल्फस ये क्या होता है, ये मालवेसी फैमिली, इस मालवेसी फैमिली को क्या कहते हैं, इस मालवेसी फैमिली को हम लोग कॉटन फैमिली भी बोलते हैं। तो ये कॉटन फैमिली में है। और, और आपने बहुत अच्छा इसका एग्जाम्पल हर घर में देखा होगा कि ये गुड़हल का फूल यानी कि चाइना रोज़ या, या तो फिर आपको उसको शू फ्लावर भी कहते हैं, या फिर इसका बोटानिकल नेम है हिबिस्का हिबिस्कस रोज़ा साइनेंसिस। इसमें आपका जो मोनोएडल्फस कंडीशन है पाया जाता है। और मैंने कहा था कि ये जो स्टेमन होते हैं वो एक ही बंडल में प्रेजेंट होते हैं, इसलिए इनको मोनोएडल्फस कहते हैं। और जो लेग्यूमिनेसी है यानी कि जो आप पी फैमिली देखते हैं उसमें क्या होता है, डाइडल्फस कंडीशन पाई जाती है। और जो स्टेमन होते हैं वो दो बंडल में प्रेजेंट होते हैं, एक फ्री रहता है और बाकी के जो नाइन होते हैं वो फ्यूज़ होते हैं, एक बंडल में होते हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन है thirty four, which of following are not characteristic feature of Fabaceae. अब इसमें कहा गया है कि ऐसा कौन सा फीचर है जो फेबेसी का कैरेक्टरिस्टिक नहीं है। ऑप्शन हमारे पास है A tap root system, compound leaves and raceme flower inflorescence, B flowers actinomorphic twisted aestivation and gamopetalous, C stamens ten in rows basifixed dithecous, D monocarpellary ovary super ovary superior and bent stigma, E fruit is legume. तो अब यहाँ पे बताना है कि जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर नहीं है, नॉट पे ध्यान दीजिएगा फ्रेंड। तो यहाँ पे हमारे पास जो थर्टी फोर है उसका बी करेक्ट हो जाएगा, यानी जो फ्लावर्स हैं वो एक्टिनोमॉर्फिक नहीं होते हैं, जाइगोमॉर्फिक होते हैं। मैंने ये लास्ट लेक्चर में बताया था डायग्राम ड्रॉ करके ऐसे कि एक्टिनोमॉर्फिक का मतलब कि आप इसको किसी भी प्लेन से जब इसको कट करेंगे तो ये आपका इक्वल डिवाइड हो जाएगा। एक्टिनोमॉर्फिक को हम लोग रेडियल भी बोल सकते हैं एनिमल किंगडम के टर्म में। तो अब यहाँ पे जो है ट्विस्टेड एस्टिवेशन, ट्विस्टेड एस्टिवेशन भी नहीं होता है, पैपिलियोनेशियस कोरोला पाया जाता है इसका, मैंने बताया था आपको, एंड गैमोपेटेलस, ठीक है। तो ये रॉन्ग है, यहाँ पे ये ऑप्शन आपका रॉन्ग है, तो आपको यही करना था, जो रॉन्ग था उसको राइट करना था। तो चलिए नेक्स्ट हमारे पास जो क्वेश्चन है फ्रेंड वो देखते हैं, which of the following member of family Solanaceae is rich in source of vitamin C. Vitamin C का सोर्स जो है, अच्छा ठीक है, option A guava, B tomato, C gooseberry and D strawberry. तो देखिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन से सबसे पहले तो आपको ये पता चल गया कि ये जो सारे फ्रूट्स हैं वो सोलेनेसी फैमिली के हैं। तो अब यहाँ पे आपको ये बताना है कि सबसे अच्छा विटामिन सी का सोर्स कौन है। तो अब आप लोग डेली खाते ही होंगे, सब्जियों में भी पड़ता है और रेड कलर का होता है, <laughs> आप लोगों को पता चल गया होगा ये क्या है, टोमेटो, बिल्कुल टोमेटो है। तो टोमेटो आप लोग ने सबने देखा हुआ है। ऑप्शन हमारे पास बी करेक्ट है। नेक्स्ट यहाँ पे थर्टी सिक्स है फ्रेंड, थर्टी सिक्स में हमारे पास अब यहाँ पे आ गया कि the characteristic feature of placentation found in the members of Caryophyllaceae. तो अब यहाँ पे कैरियोफिलेसी के बारे में बताना है कि उसका में प्लेसेंटेशन कौन सा है। Option A parietal, B marginal, C basal, D axile and E free central. तो फ्रेंड यहाँ पे जो हमारे पास ऑप्शन हो जाएगा थर्टी सिक्स का, वो कौन सा करेक्ट हो जाएगा, वो हमारे पास ई हो जाएगा, यानी कि फ्री सेंट्रल। तो फ्री सेंट्रल वाला जो डायग्राम था, एक मैंने क्वेश्चन लिया हुआ था जिसमें कि डायग्राम से आपको बताना था, तो मैं यहाँ पे बता दे रही हूँ फिर से। देखिए फ्री सेंट्रल में ऐसे होगा ये, और जहाँ पे ये मार्जिन से बिल्कुल टच नहीं होगा, ये बिल्कुल सेंटर में होगा ये फ्री सेंटर वाला, और इसी पे प्लेसेंटा पे ऐसे करके ओव्यूल्स लगे होते हैं, ये फ्री सेंट्रल बोला जाता है, ठीक है। ये कहीं से भी टच नहीं है, बिल्कुल सेंटर में है, मार्जिन को टच नहीं कर रहा है। तो ये फ्री सेंट्रल है और ये किस में पाया जा रहा है, कैरियोफिलेसी में पाया जा रहा है।
नेक्स्ट हमारे पास है देखिए मैच, और मैच वाले क्वेश्चन अच्छे होते हैं क्योंकि उसमें एक क्वेश्चन से कई चीज़ें टेस्ट हो जाती हैं, लर्न होती हैं। तो यहाँ पे थर्टी सेवन में देख लेते हैं, कॉलम वन को कॉलम टू से मैच करना है, करेक्ट आंसर चूज़ करना है। तो कॉलम वन में आपका microspermy, B epigyny, C calycine, D apocarpy, E coronary, और फिर कॉलम टू में है वन है आपका Alismaceae, two Liliaceae, three Iridaceae, four Orchidaceae, five Palmae. तो अब यहाँ पे आपका जो फ्रेंड करेक्ट ऑप्शन होगा वो बता देती हूँ, थर्टी सेवन का सी, थर्टी सेवन का यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। तो देख लेते हैं यहाँ पे ए का फोर है, यानी कि जो माइक्रोस्पर्मी है वो किससे मैच होगी, वो ऑर्किडेसी से मैच होगी। Then B का थ्री है, यानी एपीगाइनी का के लिए क्या मैच होगा, एपीगाइनी जो है वो आपकी इरिडेसी में होगी। Then आप सी का फाइव हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे सी का हम लोग फाइव कर लेते हैं एंड डी का वन कर लेंगे, एपोकार्पी का आप एलिसमेसी कर लेंगे एंड ई का टू करेंगे। ओके, तो यहाँ पे टू लिलिएसी से मैच हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं फ्रेंड, थर्टी एट है। थर्टी एट में क्या है, in the member of family Malvaceae anthers are described as. तो देखिए इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड, ये कई बार पूछा जा चुका है। तो यहाँ पे जो इसके एंथर होते हैं उसका ऑप्शन दे रखा है, A diadelphous dithecous, B diadelphous and monothecous, monodelphous and dithecous and D है मोनोडेल्फस एंड मोनोथेकस। तो चलिए फ्रेंड बता दीजिए कौन सा आपका ऑप्शन करेक्ट होगा। तो यहाँ पे जो हमारे पास थर्टी एट है उसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, यानी कि मोनोडेल्फस एंड मोनोथेकस होगा। नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास थर्टी नाइन है एलो। एलो को जिसको ब्यूटी प्लांट भी कहते हैं, बहुत सारी ब्यूटी प्रोडक्ट्स में इसका यूज़ होता है। इसके जेल को बहुत ज़्यादा यूज़फुल माना जाता है, यहाँ तक कि इसका जो जेल होता है वो कहीं पर भी अगर बर्न हो जाए, जल जाए, कहीं पे आप कुकिंग कर रहे हैं, खाना बना रहे हैं, किसी भी तरीके से अगर थोड़ा बहुत हल्का फुल्का जल जाए तो वहाँ पे भी कहते हैं कि एलो का जेल लगा लेंगे तो वो बर्निंग ठीक हो जाती है। इसके अलावा हेयर के लिए भी बताया जाता है, बहुत सारे मेडिसिनल यूज़ हैं फ्रेंड इसके। एलो की मेडिसिन भी आती है जो स्टमक में जो अपसेट होता है तो उसके लिए दी जाती है। तो यहाँ पे हमारे पास जो एलो है ये किस फैमिली का मेंबर है फ्रेंड, तो देखिए थर्टी नाइन जो हमारे पास है उसका जो ऑप्शन है वो लिलिएसी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। लिलिएसी जो है हमारे पास लिली फैमिली, या फिर इसमें इसका अनियन और गार्लिक बहुत अच्छा इसका मेंबर है, इसे आप याद रख सकते हैं। ट्यूलिप है। तो नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास फोर्टी है। फोर्टी क्वेश्चन यहाँ पे देख लेते हैं। See the following figures and identify the given below species belong to which of the following families respectively. अब यहाँ पे देखिए पिक्चर दे दी है, कहा है पिक्चर से पहचानिए, फिगर्स दे रखे हैं फ्रेंड्स, और फैमिली बतानी है, नेम भी दिया हुआ है, जैसे कि पाइसम सटाइवम है, ये आप देख लीजिए पी, और फिर दोबारा जो दूसरा नेक्स्ट है वो सोलेनम नाइग्रम मकोए जो है, और then उसके बाद एलियम सीपा अनियन। तो देखिए फ्रेंड्स पी की फैमिली तो सब लोग जानते होंगे, ऐसा कोई नहीं जो पी की फैमिली ना जानता हो। तो ये यहाँ पे देखिए हमारे पास सी ऑप्शन, ठीक है, क्या है ये फेबेसी फैमिली का है। उसके बाद देखिए फ्रेंड जो फेबेसी है वो लेगुमिनेसी की सब फैमिली है। Then उसके बाद आपका जो सोलेनेसी है, सोलेनम से आप याद रख लीजिएगा, सोलेनम नाइग्रम सोलेनेसी फैमिली का मेंबर है ये। तो ये then उसके बाद Liliaceae, allium, allium and lily या लिली फैमिली, लिली का प्लांट है, उससे आप पहचान सकते हैं। तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है फ्रेंड। Then forty one question की तरफ बढ़ते हैं। फोर्टी वन क्वेश्चन हमारे पास है, यहाँ पे देखिए chief feature of family Brassicaceae या क्रूसीफेरी is presence of. अब यहाँ पे फैमिली ब्रेसिकेसी या क्रूसीफेरी का जो आपका इम्पोर्टेंट या चीफ फीचर है वो क्या है, वो है option A latex, B pectin, C alkaloid and D myrosin enzyme. तो देखिए फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ पे हमारे पास ये जो डी है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ब्रेसिकेसी में मायरोसिन एंजाइम पाया जाता है इसके मेंबर्स में, तो यहाँ पे फोर्टी वन का डी करेक्ट है। Then forty two यहाँ पे डायग्राम वाला क्वेश्चन आ गया है, ये फ्लोरल डायग्राम दिया हुआ है, इससे आपको पहचानना है। तो यहाँ पे देख लेते हैं हम लोग फ्रेंड्स। अब यहाँ पे तो डायग्राम से आप देख रहे हैं कि ये जो चीज़ है ये क्या है, ठीक है, और उसके बाद ये चीज़ जो है ये क्या है, तो इसको आप पहचानिए और बताइए। चलिए मैं आगे आपको ऑप्शन बता ही देती हूँ। यहाँ पे जो ऑप्शन है फोर्टी टू का वो क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, ठीक है। यूनाइटेड वेलवेट सेपल्स हैं, ठीक है, वेलवेट है, क्यों वेलवेट का जो बताया था मैंने वो एस्टिवेशन वो कैसा होता है, वो बिल्कुल सिर्फ टच करता है, इस तरीके से सिर्फ टच करेगा फ्रेंड्स। ये यहाँ पे देख लीजिए, तो ये क्या होगा, टच करेगा, ओके। अब यहाँ पे भी देखिए वेलवेट का बनाया हुआ, देन फ्री इम्ब्रिकेट पेटल्स हैं, देन पेटल्स जो है वो फ्री इम्ब्रिकेट है, ओके। ये आप अंदर की तरफ जो पेटल्स हैं उसको देख सकते हैं। स्टेमेंस फ्री हैं, यूरिलॉक्यूलर ओवरी है, बिल्कुल उसकी जो ओवरी है सेंटर में, इसमें सिर्फ एक ही लोक्यूल है, और मार्जिनल प्लेसेंटेशन है, ठीक है। तो, अ, मार्जिनल प्लेसेंटेशन है यहाँ पे। तो यहाँ पे हमारे पास जो है, जो फोर्टी टू का डी है वो करेक्ट हो चुका है। नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं, नेक्स्ट यहाँ पे फ्रेंड्स ये जो है exams में आए हुए कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे थे इस पेज पे, तो वो भी इंक्लूड हो गए हैं। चलिए हम लोग देख सकते हैं, पढ़ तो चुके हैं ये सारी चीज़ें, लेकिन एक बार रिवाइज हो जाएगा आपका। Pneumatophores occurs in the plant of, तो देखिए न्यूमेटोफोर्स के बारे में मैंने बताया था कि ये रेस्पिरेटरी रूट्स होती हैं, मार्शी प्लांट्स में पाई जाती हैं, यानी कि हेलोफाइट्स जो मैनग्रोव प्लांट होते हैं, हेलोफाइट्स भी उनको बोला जाता है, वहाँ पे ये होती हैं और इनको श्वसन मूल हिंदी में कहते हैं, ब्रीदिंग रूट्स कहते हैं। तो A option sandy soil, B है saline marshy soil, C marshy soil and D है वाटर। तो यहाँ पे हमारे पास जो ऑप्शन हो जाएगा फ्रेंड वो बी करेक्ट हो जाएगा, सलाइन मार्शी सोइल। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है sweet potato is homologous to. तो कह रहे हैं जो स्वीट पोटैटो है वो किसके होमोलोगस है। तो देखिए फ्रेंड्स, पहली बात तो आप यहाँ पे ही जान लीजिए कि जो पोटैटो होता है वो अंडरग्राउंड स्टेम होता है। जो पोटैटो है वो अंडरग्राउंड स्टेम है और ये क्या होता है, ये जो है स्टेम होता है, स्टेम की कैटेगरी में है। और जो स्वीट पोटैटो होता है यहाँ पे वो क्या होता है, वो रूट होती है। ओके, स्वीट पोटैटो जो है वो रूट की कैटेगरी में है। तो जब ये रूट है तो इसको कहा गया किसके होमोलोगस है। तो option A ginger, B turnip, C potato and D colocasia. तो यहाँ पे जो सी ऑप्शन है वो तो हो नहीं सकता, क्योंकि जो यहाँ पे जो पोटैटो, स्वीट पोटैटो है वो रूट है और जो पोटैटो है वो अंडरग्राउंड स्टेम है, तो ये ऑप्शन तो एलिमिनेट हो चुका है। तो यहाँ पे अब हमारे पास जो टू का ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, यहाँ पे टर्निप। चलिए टर्निप क्यों हो जाएगा, क्योंकि जो टर्निप है वो क्या है, वो मॉडिफाइड रूट है जो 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 है फूड स्टोर करती है। नेक्स्ट हमारे पास ऑप्शन है यहाँ पे, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे an example of edible underground stem is. अब यहाँ पे आपको बताना है कि एडिबल अंडरग्राउंड स्टेम का एग्जाम्पल कौन सा है। तो देखिए अभी उसके बारे में बात हम लोग कर ही रहे थे, तो ऑप्शंस देख लेते हैं। Sweet potato, B potato, C carrot and D groundnut. तो ऑप्शन जो है वो थ्री का बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, पोटैटो। फ्रेंड्स इस ये जो पोटैटो अंडरग्राउंड स्टेम है ये अभी भी स्टिल बहुत से लोग इसमें कंफ्यूज रहते हैं। तो यहाँ पे अब यहाँ पे देखिए फोर्थ वाला जो फोर्थ वाला जो है यहाँ पे उसका देखते हैं question, new banana plant develop from. तो यहाँ पे न्यू डेवलप जो न्यू बनाना प्लांट है वो किससे डेवलप होता है ये पूछा गया है। Option A rhizome, B sucker, C stolon and D seed. तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जो हमारे पास जो ऑप्शन हो जाएगा फोर का वो बी होगा, और ये यहाँ पे फ्रेंड हाइड हो जा हो रहा है तो इधर कर देते हैं, हाँ ओके, ये जो है बी हमारे पास, यानी कि सकर जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो देखिए और फ्रेंड आप ये जो है जो बनाना का प्लांट है वो सकर से डेवलप होता है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जो पोटैटो है अंडरग्राउंड स्टेम, उसके बारे में एक बात बता दूं कि ये अंडरग्राउंड स्टेम क्यों कहा जाता है। देखिए जो पोटैटो का प्लांट होता है फ्रेंड, अभी आप देख लीजिएगा थोड़ा सा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो ये जो इसका जो स्टेम पोर्शन होता है, यहाँ से ये यहाँ पे रूट रूट्स हैं, और जो इसके स्टेम के बेस से क्या होती हैं, ब्रांचेस जो होती हैं वही मिट्टी में जाती हैं, और यहाँ पे पोटैटो ग्रो हो जाता है इस तरीके से। इसीलिए इसको अंडरग्राउंड स्टेम की कैटेगरी में रखा गया। ट्यूबर होता है ये, अंडरग्राउंड स्टेम की कैटेगरी में इसको रखा गया है। नाउ अब यहाँ पे हमारे पास इतने क्वेश्चन थे, अब आगे हम लोग नेक्स्ट ले लेते हैं। और आगे स्टार्ट हो चुका है फ्रेंड्स यहाँ पे टिश्यू, यानी कि मैंने कहा था कि मैं एनाटॉमी भी स्टार्ट कर दूंगी, तो यहाँ पे मैंने टिश्यू से भी क्वेश्चन आज ले लिए हैं, ठीक है। और आपको अब एनाटॉमी के क्वेश्चन मैं कराने जा रही हूँ। तो फ्रेंड देखिए स्टार्ट कर देते हैं, न्यू है ये। तो यहाँ पे देखिए है option, sorry question one, trachea, tracheids, wood fibre and parenchyma tissue are found in. Trachea, tracheids, wood fibre and parenchyma tissues are found in. Option A xylem, B phloem, C cambium and D cortex. तो देखिए फ्रेंड्स, आपको पता है कि ये जो सारे एलिमेंट हैं, पहली बात तो वुड टर्म जो दे दिया है यहाँ पे क्वेश्चन में, तो वुड से आप पता लगा लेंगे कि वुड टर्म जाइलम के लिए यूज़ होता है, वुड फाइबर्स वो जाइलम के फाइबर्स होते हैं, और जो फ्लोएम के होते हैं उनको बास्ट फाइबर कहते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जाइलम। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं friends. Function of storage is performed by, function of storage is performed by, storage का फंक्शन इनमें से किस से किया जाता है? Option A parenchyma, B sclerenchyma, C phloem, D all of the above. तो यहाँ पे जो हमारे पास ऑप्शन हो जाएगा वो ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। देखिए फ्रेंड, जो पैरेन्काइमा होते हैं वो सिंपल टिश्यू होते हैं, और ये जो होते हैं ये ग्रीन होते हैं, लिविंग होते हैं, साइटोप्लाज्म होता है, इनमें न्यूक्लियस होता है, ओके। और कुछ जो पैरेन्काइमा होते हैं, जो ग्रीन पैरेन्काइमा होते हैं उनको क्लोरेनकाइमा भी कहते हैं फ्रेंड, ठीक है। और ये फोटोसिंथेसिस का काम करते हैं, ग्रीन वाले को क्लोरेनकाइमा भी कहते हैं, क्लोरेनकाइमा, और ये फोटोसिंथेसिस का काम करते हैं। और प्लांट में मोस्टली जो पूरा जो, जो बॉडी होता है प्लांट का, उसमें ज़्यादातर जो पोर्शन होता है पैरेन्काइमा का होता है फ्रेंड स्टार्टिंग में, ठीक है। फिर बाद में तो वो मैच्योर हो जाते हैं, सेकेंडरी टिश्यूज डेवलप होते हैं, लेकिन उसके पहले जो है ज़्यादातर जो मेजॉरिटी ऑफ पार्ट होता है वो पैरेन्काइमा का बना होता है, लिविंग होता है। प्लांट को ग्रोथ के लिए लिविंग टिश्यू की ज़रूरत ज़्यादा होती है। और मैकेनिकल सपोर्ट के लिए तो आपके पास स्क्लेरेन्काइमा और कोलेनकाइमा भी होते हैं।
तो और इसके साथ एक चीज़ और है कि जो पैरेन्काइमा यहाँ पे हो गया, अब एरेनकाइमा भी होते हैं फ्रेंड्स। तो कि एरेनकाइमा क्या करते हैं, जो हाइड्रोफाइट्स होते हैं, जैसे कि अगर मैं आपके जलकुंभी या कॉर्निया क्रैसिपस की बात करूँ, ठीक है, तो क्या होता है, जो एरेनकाइमा होते हैं वो फ्लोटिंग प्लांट्स में उनके जो है पैरेन्काइमा के बीच बीच में गैप्स होते हैं और एयर भरी रहती है, जिसको एरेनकाइमा भी बोलते हैं। तो चलिए यहाँ पे हमारे पास सेकंड क्वेश्चन हो चुका है। थर्ड की तरफ बढ़ते हैं। The plant tissue commonly found in fruit walls of nuts and pulp of some fruits like guava are termed as. अब कह रहे हैं कि जो प्लांट टिश्यू है, ठीक है, जिसमें जो फ्रूट वॉल होती है नट्स की और जो पल्प होते हैं और कुछ फ्रूट जैसे कि गुआवा है, तो उसको क्या टर्म देते हैं, तो या तो फिर और है pear fruits are gritty due to the presence of. अब देखिए यहाँ पे जब हम लोग नाशपाती पियर होता है जो सेब की कैटेगरी में होता है फ्रेंड्स, ठीक है, तो क्या होता है जब उसको खाते हैं तो वो दानेदार सा लगता है। और इस तरीके से अमरूद भी जब आप खाते हैं तो बीच बीच में आपको बिल्कुल स्मूथ सा नहीं लगेगा, जैसे कि आप सेब खा के देखिए और अमरूद खा करके देखिए तो क्या होगा, बीच में हल्का सा आपको दानेदार फीलिंग आएगी, ठीक है, ग्रिटी लगेगा। तो ये है। या तो फिर इसको एक और वे में पूछा गया है, tissue composed of non parenchymatous cells and have isodiametric और इर्रेगुलर शेप is called. तो आपको बताना है कि ये वो, वो जो चीज़ है वो क्या है, ठीक है, कि ग्रिटी जो होता है वो किसकी वजह से क्या प्रेजेंट होता है फ्रूट्स में, या फ्रूट वॉल में क्या, नट्स की फ्रूट वॉल में क्या प्रेजेंट होता है, कौन सा प्लांट टिश्यू है जो पाया जाता है। तो ऑप्शन है हमारे पास यहाँ पे जो थर्ड का, थर्ड का सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी स्क्लेरीड्स, स्क्लेरीड्स की वजह से फ्रेंड ये होता है। आप बिल्कुल याद रखिएगा, अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्क्लेरीड पे भी क्वेश्चन UP TGT PGT में आ चुका है। चलिए नेक्स्ट है हमारे पास फोर्थ वाला। फोर्थ है हमारे पास यहाँ पे starch sheath is another name of, starch sheath is another name of. अब A option hypodermis, B epidermis, C Casparian strip या डी नन ऑफ these. तो यहाँ पर जो फ्रेंड है, जो ऑप्शन हो जाएगा फ्रेंड वो कौन सा हो जाएगा, वो कैस्पेरियन स्ट्रिप, यानी कि सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा कि कैस्पेरियन स्ट्रिप को स्टार्च शीथ भी कहते हैं। फ्रेंड्स एक बात मैं यहाँ पे क्लियर कर देना चाहती हूँ कि जो भी जैसे कि लेक्चर है, ये Biology का जो लेक्चर है, ठीक है, ये ऐसा नहीं है कि ये आप सिर्फ किसी एक पर्टिकुलर एग्ज़ाम के लिए ही पढ़ सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ टीजीटी पीजीटी यूपी के लिए पढ़ेंगे या सिर्फ केवीएस के लिए पढ़ेंगे या सिर्फ डीएसएसबी के लिए, डी ट्वेल्व एस बी के टीजीटी पीजीटी के लिए पढ़ेंगे। तो, तो फ्रेंड्स ये तो क्वेश्चंस हैं और ये जो कंटेंट है, ये जो आपका मेन जो कोर कंटेंट होता है Biology का उससे है।
ठीक है, जो करिकुलम सब जगह फॉलो होता है, तो आप इससे हर एग्ज़ाम्स के लिए मदद ले सकते हैं। आपकी मर्ज़ी, आप चाहे जिस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करें और आप चाहे जिस एग्ज़ाम के लिए Biology पढ़ें, तो उससे आप ये ले सकते हैं, क्योंकि ये एक स्टैंडर्ड लेवल तक के क्वेश्चन है। ओके, ना तो जो है आपके ऐसा कुछ नहीं है कि किसी एक पर्टिकुलर एग्ज़ाम के लिए ये वीडियो बनाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास है फाइव वाला, the function of a vessel is. Vessel का फंक्शन क्या है? A conduction of food, B conduction of water and minerals, C conduction of hormones, D all of the above. अब यहाँ पे जो हमारा फिफ्थ है फ्रेंड, उसका जो बी है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा कि, अ, conduction of water and mineral, ये बिल्कुल सही है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए option A conduction of food है, कंडक्शन ऑफ फूड जाइलम से, वेसल से नहीं होता है, ये फ्लोएम से होता है। और उसके बाद देन फ्रेंड देखिए, मैं आपको एक बात यहीं पे बता देती हूँ कि जो जिम्नोस्पर्म्स होते हैं, जिम्नोस्पर्म्स, जिम्नोस्पर्म्स में वेसल्स नहीं होती हैं। ठीक है, नो वेसल्स एब्सेंट होती हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। ठीक है, जिम्नोस्पर्म्स में वेसल्स नहीं पाई जाती हैं। ठीक है, ये याद रखिएगा, ये जो वेसल्स हैं ये एंजियोस्पर्मिक प्लांट का कैरेक्टरिस्टिक है। नेक्स्ट यहाँ पर है the meristem of root is, कह रहे हैं जो रूट का मेरिस्टेम होता है वो क्या होता है? Apical, option A apical, B sub apical, C intercalary and D lateral. तो सिक्स का जो हमारे पास ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ये रूट के लिए सब एपिकल, ये सब एपिकल होगा। चलिए, और शूट के लिए एपिकल मेरिस्टेम होता ही है। नाउ रूट कैप इज, देखिए ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है फ्रेंड्स, रूट कैप प्रेजेंट होती है प्लांट्स के रूट्स में, ये सबको पता है, लेकिन कि-, किस में एब्सेंट होती है ये क्वेश्चन अच्छा है। ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए कि किस में रूट कैप्स नहीं पाई जाती है। तो देखिए option A lithophytes, B hydrophytes, C xerophytes, D mesophytes. तो फ्रेंड्स जो सेवेंथ है उसका बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि हाइड्रोफाइट्स। हाइड्रोफाइट्स में रूट कैप एब्सेंट होती है। और फ्रेंड्स दो हाइड्रोफाइट्स का नाम मैं अभी बताने जा रही हूँ, जस्ट नोट करिएगा आप इसको। ये है पिस्टिया, पिस्टिया एंड लेमना। ठीक है, कि पिस्टिया एंड लेमना दो जो हाइड्रोफाइट्स हैं। तो फ्रेंड्स रूट कैप नहीं होती है तो क्या होती है? रूट कैप नहीं होती है तो होती है इनमें रूट पॉकेट्स। जी हाँ बिल्कुल रूट पॉकेट्स होती हैं इनमें, ये याद रखिएगा फ्रेंड्स, नोट्स बनाते रहिए। चलिए तो नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, pro stem is found in, कि प्रो स्टेम किस में पाया जाता है? Sorry, pro meristem is found in, pro meristem किस में पाया जाता है? ऑप्शन ए है embryo, B root apex, C shoot apex, D intercalary region. तो एट का हमारे पास जो ऑप्शन हो जाएगा वो ए हो जाएगा कि प्रो मेरिस्टेम एम्ब्रियो में पाया जाता है। ठीक है, जो डेवलपिंग एम्ब्रियो होता है एम्ब्रियो में प्रो मेरिस्टेम पाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास ट्यूनिका कॉर्पस थ्योरी। देखिए tunica corpus theory was proposed by option A Schmidt, B Strasburger, C Nägeli and D Hofmeister. तो देखिए ट्यूनिका कॉर्पस थ्योरी बहुत फेमस थ्योरी है, आपको पता है सबको। यहाँ पे जो ऑप्शन है वो ए है शिमिट। शिमिट ने ट्यूनिका कॉर्पस थ्योरी प्रपोज किया था। ट्यूनिका पोर्शन होता है, कॉर्पस पोर्शन। चलिए टेंथ है, from evolutionary point of view tracheids and sieve cells are more primitive than trachea and sieve tubes respectively, the angiosperms have. Okay, कह रहे हैं कि अगर हम एवोल्यूशनरी पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो जो ट्रैकीड्स एंड सीव सेल्स हैं वो ट्रैकी और सीव ट्यूब से ज़्यादा प्रिमिटिव हैं, ठीक है, ज़्यादा प्राचीन, ज़्यादा पुरानी है। तो उनका ज़्यादा, उनका जो एवोल्यूशनरी डेवलपमेंट जो है वो पहले हो गया है, एवोल्यूशन उनका पहले हो चुका है। तो अब यहाँ पे कह रहे हैं फिर क्या है, दी एंजियोस्पर्म्स है। तो एंजियोस्पर्म्स में क्या होगा, option A trachea and sieve tubes, B tracheids trachea and sieve tubes and C tracheids sieve cells and sieve tubes, D tracheids trachea and sieve cells. तो देखिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे बता दूँ आपको कि ऑप्शन जो होगा वो बी करेक्ट होगा, tracheids trachea and sieve tubes. Okay, तो देखिए यहाँ पे हमारे पास आपको पता है कि जो एंजियोस्पर्म्स होते हैं उनका डेवलपमेंट बाद में हुआ है, और जो आपके सबसे पहले जो, जो आपके जैसे ब्रायोफाइट्स हैं, then pteridophytes हैं, जिम्नोस्पर्म्स हैं, फिर एंजियोस्पर्म, तो इस तरीके से आपका एवोल्यूशनरी डेवलपमेंट हुआ है। तो एंजियोस्पर्म तो लेटेस्ट है, बाद में आए हैं, तो इनमें ज़्यादा फीचर्स होंगे, ज़्यादा कैरेक्टर्स होंगे इस तरीके की, ठीक है। तो आप एवोल्यूशनरी पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो भी आपको पता चल जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, इलेवेंथ क्वेश्चन है इसका टिश्यू का। At maturity which of the following is non nucleated. Maturity होने पे इसमें से कौन सा जो होता है वो नॉन न्यूक्लिएटेड होता है, उसमें न्यूक्लियस नहीं प्रेजेंट होगा। ऑप्शन ए, फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, ये आ चुका है पहले भी एग्जाम में। तो ए है palisade cell, B sieve cells, C companion cells, D cortical cells. और फ्रेंड्स जितने भी क्वेश्चन हैं मैं सच बता रही हूँ, कहीं ना कहीं एग्जाम में, चाहे KVS में आ चुके हैं, NVS में आ चुके हैं, या तो फिर DSSSB में आए हुए हैं एग्ज़ाम में, और UP TGT PGT में, इतने सालों से तो एग्ज़ाम हो रहे हैं फ्रेंड्स, तो कहीं ना कहीं ये सब आ चुके हैं। और कुछ क्वेश्चन तो मुझे बिल्कुल याद आ रहे हैं जो आए हुए हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में, मैंने खुद पढ़े हुए हैं। तो चलिए अब यहाँ पे हमारे पास जो ऑप्शन हो जाएगा वो क्या है, palisade cell, B sieve cells, C companion cell and D cortical cell था। तो ऑप्शन इलेवन का क्या करेक्ट हो जाएगा, बी सीव सेल। तो जो सीव सेल होती है ये क्या होती है, जब मैच्योर होती है तो इसमें न्यूक्लियस नहीं होता है, ठीक है, या न्यूक्लियस एब्सेंट होता है, एब्सेंट, ओके। तो यहाँ पे न्यूक्लियस एब्सेंट होता है फ्रेंड, मैच्योरिटी पे इसमें कोई काम नहीं है न्यूक्लियस का।
बी देख ले, सॉरी फ्रेंड, चलिए ट्वेल्थ वाला हमारे पास है cork tissue arises from. Cork tissue किससे अराइज होता है? Option A periderm, B phellogen, C phelloderm and D phellem. तो यहाँ पे देखिए हमारे पास जो कॉर्क टिश्यू है उसके बारे में पूछा गया है, तो जो हमारे पास जो ट्वेल्थ का जो बी है वो फेलोजन, वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स जो है जब सेकेंडरी ग्रोथ होती है, ओके, तो आपको पता है जब सेकेंडरी ग्रोथ होती है तो उसमें क्या सेकेंडरी कॉर्टेक्स होता है, ठीक है, और वो कॉर्क सेल बनाते हैं, फेलेम बनाते हैं एंड फेलोडर्म बनाते हैं, ठीक है, आउटर एंड इनर। तो इस तरीके से जो है इन सारे टिश्यूज़ का वहाँ पर डेवलपमेंट होता है। तो वहीं पे आपको पेरिडर्म भी मिलेगी सेकेंडरी ग्रोथ में, यानी कि वुड में मिलेगी, ठीक है, पेरिडर्म होती है और जो फेलोडर्म होती है, फेलेम होती है, ये सारी जब हम लोग वुड की सेकेंडरी, जब हम लोग सेकेंडरी ग्रोथ प्लांट्स की पढ़ते हैं तो उसमें ये सारे टर्म्स आपको मिलते हैं। तो चलिए यहाँ पे हमारे पास कौन सा करेक्ट हो गया, यहाँ पे आ, बिल्कुल फेलो फेलोजन यानी कि जो बी ऑप्शन है वो करेक्ट हो चुका है। तो चलिए हाँ, अब यहाँ पे हम लोग नेक्स्ट की तरफ आ जाते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट जो है हमारे पास आ, अच्छा एक चीज़ और बता दूं, यहीं पे जो फेलोजन का आया है तो इसके बारे में आ, देख लेते हैं। जो कॉर्क कैम्बियम, इसको कॉर्क कैम्बियम भी कहते हैं, यहाँ पे मैं लिख दे रही हूँ, इसी से थोड़ा सा और आप लोग समझ लीजिए। कॉर्क कैम्बियम इसको कहते हैं। और ये जो कॉर्क कैम्बियम है ये जो है कैसे बनता है, ये आउटर पेरिसाइकिल जो होती है उससे बनता है। कैसे बनता है? आउटर पेरिसाइकिल से बनता है। आउटर पेरिसाइकिल इससे फॉर्म होता है ये। और ये जो है जो मैंने बताया ही है था अभी कि जो फेलेम होता है, फेलेम को हम लोग और देख लेते हैं क्या कहते हैं। फेलेम को कॉर्क कहते हैं, ठीक है, फेलेम को कॉर्क कहते हैं फ्रेंड। तो ये जो फेलेम या कॉर्क होता है उसको आउटसाइड यानी बाहर की तरफ प्रोड्यूस करता है, ठीक है। इसको बाहर की तरफ जो है वो क्या प्रोड्यूस होगा, फेलेम प्रोड्यूस होगा, फेलेम। और अंदर की तरफ क्या प्रोड्यूस होगा, अंदर की तरफ प्रोड्यूस होगी फ्रेंड ये आपकी जो है सेकेंडरी कॉर्टेक्स या, या फिर फेलोडर्म इनर साइड में प्रोड्यूस करेगा, ओके, फेलोडर्म, फेलोडर्म ये अंदर की तरफ प्रोड्यूस होगा। और ये जो है तीनों मिला करके, ओके, फेलोजन, फेलेम और फेलोडर्म, इन तीनों को मिला करके फ्रेंड क्या कहते हैं, पेरिडर्म कहते हैं, ओके। फिर से बता देती हूँ, आपके पास जो पेरिडर्म होता है वो क्या होता है, पेरिडर्म इज इक्वल टू, अब यहाँ पे फेलोजन Phellogen plus phellem and plus phelloderm, short में लिख दिया मैंने। ओके, इन तीनों को मिला के कंबाइंडली पेरिडर्म बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट हम लेख लेते हैं यहाँ पे थर्टीन वाला। थर्टीन है the histogen layer present at the apex of the root tip is called. जो हिस्टोजन लेयर रूट टिप के एपेक्स पे पाई जाती है इसको क्या बोलते हैं? ऑप्शन है हमारे पास A dermatogen, B procambium, C calyptrogen and D plerome. तो थर्टीन का हमारे पास ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, डर्मेटोजन बोला जाता है इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है fourteen, radial conduction of water takes place by. Water का रेडियल कंडक्शन किस कैसे होता है? रेडियल तो आपको पता ही है चारों दिशाओं में, ठीक है, रेडियल जो आपकी डायरेक्शन होती है। ऑप्शन ए है हमारे पास vessels, B vessels and tracheids, C phloem and D ray parenchyma cells. तो यहाँ पे हमारे पास जो फोर का ऑप्शन हो, जो हो जाएगा डी वाला फोर्थ ऑप्शन वो करेक्ट हो जाएगा, यानी कि फोर्टीन का डी रे पैरेन्काइमेटस सेल्स जो होती हैं वो रेडियल कंडक्शन करती हैं वाटर का फ्रेंड। चलिए नेक्स्ट हमारे पास है फिफ्टीन। अब यहाँ पे आ गया laticiferous vessels instead of laticiferous cells are found in. तो कह रहे हैं कि लेटिसीफेरस सेल्स के बजाय लेटिसीफेरस वेसल्स किस में पाई जाती हैं? A Ficus, B Calotropis, C poppy, D Nerium. Friend question आ चुका है ये पीजीटी के एग्जाम में। चलिए नेक्स्ट हमारे पास जो ऑप्शन आएगा वो क्या आएगा? जो फिफ्टीन का है, फिफ्टीन का सी बिल्कुल करेक्ट है, पॉपी। पॉपी करेक्ट है फ्रेंड। तो इसमें क्या पाई जाती हैं आपको पता है फ्रेंड्स, जो पॉपी है पेपेवर सोमनीफेरम, इसके लेटेक्स से बहुत सारी ड्रग्स निकाली जाती हैं। ओके, तो इसमें लेटिसीफेरस सेल्स पाई जाती हैं। और इसमें जो है आपका सेंसर मैकेनिज्म के थ्रू जो सीड्स होता है वो अभी जब मैं लास्ट लेक्चर पढ़ा रही थी उसमें मैंने बताया था कि इसमें सेंसर मैकेनिज्म पाई जाती है और सीड का डिस्पर्सल इसी मेथड से होता है। वो जो इसका जो अन और जो फ्रूट होता है वो ऐसे शेक होता है, हिलता है, then उसके बाद उसके सीड्स बिखरते जाते हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, टाइलोसिस। टाइलोसिस आर क्या है tylosis? Option A wound healing secretions, B responsible for plugging plugging the lumen of vessels, C special epidermal hair covering stomata in xerophytes and D callus secretion on sieve plates. तो यहाँ पे हमारे पास जो सिक्सटीन है फ्रेंड्स उसका आप बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जो टाइलोसिस होती हैं फ्रेंड्स वो क्या करती हैं, जो ल्यूमेन जो होती हैं वेसल्स की, ओके, उसको क्या करती हैं, प्लग कर देती हैं, बंद कर देती हैं, ठीक है। और ये गुब्बारे की तरीके का स्ट्रक्चर एक बना होता है, टाइलोसिस इसको बोलते हैं। तो responsible for plugging the lumen of vessels, vessels की ल्यूमेन को जो कैविटी होती है उसको भर देती हैं, प्लग कर देती हैं।
सेवनटीन है हमारे पास, सेवनटीन हमारे पास है plant tissue. Plant tissue which are actively growing have water content of. जो प्लांट टिश्यू जो एक्टिवली ग्रो करता है, ग्रो कर रहा है कोई प्लांट, उसमें जो आपका वाटर का जो मात्रा है, वाटर कंटेंट है, वो कितना है। Option A forty to fifty percent, B sixty five to seventy five percent, C twenty to forty percent, D eighty five to ninety five percent. तो यहाँ पे हमारे पास सेवनटीन का डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, eighty five to ninety five percent जो सबसे ज़्यादा वाला अमाउंट है वो करेक्ट हो जाएगा। जो ग्रोइंग प्लांट टिश्यू है उसको बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ वाटर चाहिए। तो चलिए एटीन देख लेते हैं friends, calyptrogen, the calyptrogen of the root apex forms. अब कह रहे हैं रूट एपेक्स का जो कैलिप्ट्रोजन है वो क्या बनाता है? A rhizoids, B root nodule, C root hair, D root cap. Eighteen का हमारे पास ऑप्शन हो जाएगा रूट कैप। जो कैलिप्ट्रोजन है वो रूट कैप बनाता है। Nineteen, sieve tubes are, sieve tubes क्या है? Apical and oblique septa, B perforated and longitudinal septa, C perforated and oblique septa, D simple oblique wall. तो यहाँ पे देखिए जो नाइनटीन है उसका जो सी हो जाएगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जो जो सीव ट्यूब्स होती हैं फ्रेंड्स वो परफोरेटेड होती हैं, यानी कि उनमें छेद होते हैं और उसमें क्या होते हैं, आ, ये जो है ऑब्लिक सेप्टा यानी कि तिरछी वॉल्स होती हैं, सेप्टा बने होते हैं जो ऑब्लिक होते हैं, स्ट्रेट नहीं होते हैं, सीधे नहीं होते हैं। चलिए नेक्स्ट है हमारे पास बी ट्वेंटी का, सॉरी ट्वेंटी है हमारे पास। Which of the following tissue is present in the leaves of Pinus to conduct water and food. Very important question, बहुत अच्छा है। देखिए यहाँ पे पाइनस आ गया, अब यहाँ पे वाटर एंड फूड कंडक्ट करने के लिए इसमें पाया, क्या पाया जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट है। वैसे तो फ्रेंड्स सारे क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं, मैं आपसे बार बार कहूँगी सब याद करिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे चूँकि यहाँ पे चूँकि एंजियोस्पर्म का आ गया है फ्रेंड, इसलिए मैं एंजियोस्पर्म के बाद अब अब जिम्नोस्पर्म का आ गया है, पाइनस जिम्नोस्पर्म का मेंबर है, इसलिए मैंने इसको स्पेशल ट्रीटमेंट दिया है इस क्वेश्चन को। तो चलिए यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन ए है xylem, B phloem, C transfusion tissue, D conducting tissue. तो ये ऑप्शन जो है वो ट्वेंटी का क्या करेक्ट होने जा रहा है फ्रेंड, सी ट्रांसफ्यूजन टिश्यू। तो जो जिम्नोस्पर्म्स होते हैं और पाइनस उस उनमें का एक मेंबर है, तो इसमें ट्रांस उसकी लीव्स में कंडक्शन ऑफ वाटर और फूड के लिए ट्रांसफ्यूज़न टिश्यू पाया जाता है। नेक्स्ट हमारे पास है epidermis in the stem is produced from. जो स्टेम की एपिडर्मिस होती है, epidermis in stem is produced from, वो किससे प्रोड्यूस होती है? Option A protoderm, B procambium, C ground meristem, D calyptrogen. तो ट्वेंटी वन का हमारे पास है ए, यानी कि प्रोटोडर्म, प्रोटोडर्म से प्रोड्यूस होती है। देन यहाँ पे हमारे पास ट्वेंटी टू है, which of the which of the following elements has its end wall perforated. अभी देखिए परफोरेटेड वॉल्स की बात हुई है, तो वो हमारे पास ये ट्यूब में था। Option A tracheids, B vessels, C fibre and D sclereids. तो यहाँ पर देखिए 22 का ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पे क्या है, इसकी एंड वॉल परफोरेटेड है, ठीक है, एंड वॉल परफोरेटेड है। तो ये वेसल्स में जो जाइलम वेसल्स होती हैं उसकी एंड वॉल जो है वो उसमें परफोरेशंस पाए जाएंगे। चलिए परफोरेशंस का इंपॉर्टेंट रोल है फ्रेंड। क्या होता है जब छेद होते हैं, परफोरेशंस होते हैं, तो उससे क्या होता है, जो मटेरियल होता है, ठीक है, वो क्या एक टिश्यू से या एक वेसल से दूसरे वेसल्स में एडजेसेंट जो नेबरिंग सेल्स या टिश्यूज होते हैं उनमें ट्रांसफ़र होता रहता है। नेक्स्ट हमारे पास है 23, meristematic tissue include. Meristematic tissue में क्या होता है, इसमें क्या इंक्लूड करेगा वो। ऑप्शन ए है leaf tips, cork cambium and vascular cambium, B stem and root apices, cork cambium and mature fruits, C stem and root apices, vascular cambium and cork cambium, D mature fruits and leaf tips. तो यहाँ पे जो हमारे पास ऑप्शन है, ठीक है, वो 23 का क्या हो जाएगा, 23 का सी हो जाएगा, यानी कि स्टेम होगा, इसमें रूट एपिसेस होंगी, ठीक, और वैस्कुलर कैम्बियम होगा एंड कॉर्क कैम्बियम होगा। तो अब यहाँ पे मेरिस्टेम, ये सारे मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होते हैं। स्टेम भी मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है और जो रूट है उसकी एपिसेस मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है, वैस्कुलर कैम्बियम भी मेरिस्टेमेटिक है एंड कॉर्क कैम्बियम भी मेरिस्टेमेटिक ही है। तो फ्रेंड्स देखिए, और फ्रेंड्स यहाँ पे जो आज का लेक्चर था बहुत अच्छा था और सारे अच्छे क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ज़रूर ज़रूर देखिएगा, शेयर करिएगा और फ्रेंड्स प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और सपोर्ट करिएगा मुझे, और अपना ख्याल रखिएगा friends. Thank you so much.